ये फेसवास चेहरे को गोरा करता है जिससे चेहरा सुन्दर और अच्छा दिखाई देता है चलिए अब हम आपको इस फेसवास के यूज के बारे में बताते हैं चेहरे पर किस परकार की दिक्कत किस परक्यार की परेसानी रहती है तब आप इसका उपयोग कर सकते हैं वैसे भी इसका उपियो कहां कहां पर किया जाता है ये फेस्वास आपको एक दिन में कितनी बार लगाना होता है कौन-कौन ये फेस्वास नहीं लगा सकते हैं और कौन-कौन ये फेस्वास लगा सकते हैं इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे जैसे कि अगर क फेस्वास का उपियोग कर सकते हैं जिससे आपका जो इसकीन है उसमें साइनिंग आ जाएगा और जो पिंपल्स की प्राबलम है वो ठीक हो जाएगा खासकर लेडिज में या फिर जेंस में ये देखा गया है कि उनके आख के नीचे यानि हम आख के नीचे आख के दोनों साइ है ऐसा लगता है कि काफी ज़्यादा काला पड़ गया है तो उस समस्या में भी आप इस फेस्वास का उपियोग अपने चेहरे पर कर सकते हैं जिससे जो आपके आख के नीचे ब्लेक ब्लेक जो प्राबलम रहता है वो ठीक हो जाता है इस फेस्वास से ये फेस्वास आपक चेहरे पर लगाने से ये आपके चेहरे की जो चमक है यानि हम कह सकते हैं आपके चेहरे की जो सुन्दरता है वो बढ़ जाता है और जैसे की पिंपल्स के सेम आप अपने चेहरे पर कभी-कभी देखते होंगे कि नाक के साइड में या फिर चेहरे पर कहीं छोटे-छोटे म महिन महिन से फोड़ा पुंसी या फिर और किसी कारवस से वहाँ पर दाने पढ़ जाते हैं तो इन सारी समस्याओं में ये फेस्वास आप उप्योग कर सकते हैं जिससे आपके चेहरे पे जो प्राबलम रहता है वो ठीक हो जाता है चलिए अब हम आपको ये बताते हैं कि ये आप अपने चेहरे पर किस परकार से लगा सकते हैं जैसे कि आप ये फेस्वास दिन में दो से तीन बार आप अपने चेहरे पर लगा सकते हैं जैसे कि ये फेस्वास लगाने से पहले आप अपने हाथ को डी टॉलिया साबून से अच्छी तरह से धुलने उसके बाद में य ये फेस्वास काफी अच्छा होता है.